दीन देले पाद है गोरगपुल विश्वदाले में चल रहे तृत दिवेशी अंतराश्टे विज्ञानिक संगोश्टी के दूसरे दिन प्रथम सत्रम में प्रोफेसर एसके चौबे मेरट ने कहा कि सकल क्रिश्य उत्पादन का 35-40 प्रतिशत भाग विभी नाशी जीवों प पारे का प्रयोग कैथोर के रूप में होता है डॉक्टर एम मिर्णा नंदन देहरा दुन ने मतस्य उत्पादन इवं परबंदग की नई तकनीकों पर प्रकाश डालते हुए कहा कि मचलियों में कई रोग होती हैं ठंडे जल में पाए जाने वाली ट्रॉयल मचली के कई र पारोन पांडे जवलपूर सुर्य मिश्रा दिलिप कौर सहीद अने शौधारती ने अपने शौत पत्र प्रस्तूत किये पूनम खन्ना संगीता रेनु मौरिया दिली कृष्ण कुमार प्रजापती वर्सा सिंग प्रेंका सिंग कपिल डांगी ने पोश्टर प्रस्तूत कि गोरगपु न्यूस से बात करते हुए काटमांडू नेपाल से आए डॉक्टर दिलिप कुमाज जहा ने कहा प्रस्तूत मौरियोज रेनल्स, सब्सक्राप अज़ा लॉक्टर कुमार खरीशस डिलिफेन तो, की वर्सेजंग का रेनुटर प्रस्तूत कि प्र्क्राप्ण कि कि अधर भूवार्च अवस्ट अवस्ट इन था ठीजो इमखंगी और शनी टुनीर को दूई अवस्कject बड़ू करने दो लापट कार दिसस्कुलीशिक कि भलत कि वकषbahn पूदेएन कर दीजर ALL ऐ भूप पर आपित कि अवस्टेर्स अभूर्ण स्यूच वस्वलर सब्सक्राइब कर दो दो एकार दो जल lo र्चोंण दोटार्च को टो एक वे विए चगार रव उनाष और उनाष प्रष्टन, सब्सक्राइब कर दो दो आगिसे आगाएंग कर दोता है कि यह पुर्ट इजस्ट प्रस्ट खिर्श प्रस तूर्ट इस टाफ प्रस्ट प्रस्ट इन एल्क्रस तोसित प्रस्ट इस नहीं है फिक ट्रृध में पर उन्हेंद नेपाद अनधर करना इस जाय में नेपाद एक लिय दिन्हें, टूनेपादा भी आप्नेपाद पानेपाद इसेटम कोषी, टूनेफ करेंता है। इस यंदिनध नेपाद प्रॉज प्रॉज नेखिका। हाणी को बाइसे चीज़य हैं जो जहाँ मैं एक्षूर च्रोड किया इंट आफ। दिया यहां आते बोल्स पीनिया इंटियार्टी इंटियां का एंटियां अच्पारिकाँ आ आप एंटिया इंच्टी जाला आ श्यार्टिसिट्टी घड़ा केरिशट्स और संदे आप्ट् So, so, we congratulate Dr. Nirmala and we congratulate him by presenting a memento for his brilliant job. कुमार जा है, मैं अभी प्रोफेसर हूँ, डिपार्टमेंट ओफ एक्वेटिक रिसोर्सेस में, फैगल्टी ओफ एनिमल साइंस, भेटनरी साइंस और फिस्रीज, इसके साथ साथ मैं डिरेक्टर हूँ, निजदेशक पाथकरम विकास केंद्र, क्रिशी तथा बनविग्यान इस विद्याल है, रामपूर चितवन में, मैं यहाँ पर अभी इन्होंने एडवांसमेंट ओफ बाइलोजिकल साइंस, एनि वेरामेंटल साइंस, जो सोसाइटल इंप्रूब्मेंट के लिए क्या है, हीमन मेल फेर के लिए, उसके लिए यहाँ आया हूँ, यह तीन दिन का कन्फरेंस है, यहाँ पर मैंने देखा है कि इंडिया के भीविन भाग से, नेपाल के भी चोड़ लोग, उन्होंने अपना अप्रिजिंटेशन दिया है, इससे क्या होगा, कि यहाँ के विद्यार्थियों को बहुत लाब होगा, कि भारत में, भारत के ही भीविन भाग में क्या हो रहा है, और बाहर में क्या हो रहा है, आई इसका रोल क्या है, तो मैंने अपने प्रिजिंटेशन के मारिफत यह कहा, कि कैसे उन्वर्सिटी जूर सकता है पबलिक से, पबलिक से खास करके उन्वर्सिटी का रोल होता है, प्रैम रोल के ही टीचिंग है, इसके बाद रिसर्च हुआ जिसे अनुसंधान कहते हैं इसके बाद extension हुआ extension और orderage के माध्यम से हम पहुँच सकते हैं societal improvement में societal improvement के लिए हमारे university ने खास करके public school में कुछ selected public school में pond बनाया उसके बाद training दिया वहाँ के विद्यार्चियों को और teacher खास करके secondary level के इसके बाद सिखाया गया उस विद्यार्थी सबको कि कैसे मचली का उत्पादम किया जाए क्योंकि नेपाल में rice मेन मना जाता है कि food के लिए बात के लिए बात और दाल चाप मूल जो होता है वही होता है वहाँ भी यहाँ जैसे लेकिन प्रोटीन के लिए फीस सबसे अच्छा है उत्तम है क्योंकि यह बहुत ही इजिली डैजेस्टिबल होता है तो उसका विद्यार्थी के कुपोशन को हटाने के लिए और कुपोशन तो जहां भी है वर्ड में इवें डेवलप कॉंट्री का दूसरे प्रकार का है लेकिन हम लोगों के यहां तो खाना मतलब संतुमत भोजन नहीं मिलने के कारण यहां कुपोशन है इस इंडिया में भी और नेपाल में तो ही इसक मैं अभी हॉल में बात किया किसी अवह पता है इतने लड़कियं है यहां पर महिलाएं भी ती किसी पुफे नहीं पता है इंडिया में आच्चर्द लगता है कि वोल्डें ठोजन डेंग होता है कि इसमें आपको कोई भी adolescent girls या after marriage marriage के बाद conception होता है तो उसको क्या चाहिए पोसन युग्द खाना चाहिए तो पोसन युग्द खाने के लिए कम से कम gestation period कितने होते हैं जन्मीन जन्रल नो मुन्त का होता है तो दो महिने का 270 दिन हो गया इसके बचा होने के बाद भी बचे को भी पोसन चाहिए एक बर्स और प्लस एक बर्स मुस्ट दो बर्स के लिए तो 730 दिन हो गया 730 दिन हो गया दो बर्स बचे होने के बाद और 9 मेना हो गया गरवाधान के तो कितने हो गया आपको 1000 दिन तक बहुत पोसन युक्त उन्हों को खाना मिलना चाहिए ऐसा प्रोग्राम भी चलाया इन्वर्सिटी से कि कम से कम हम लोग जुड़े नहें पॉब्लिक से इससे क्या होता है कि पॉब्लिक का भी होता है कि इन्वर्सिटी हमारे लिए काम कर रही है पढ़ाय तो होता ही है लेकिन पढ़ाय के साथ साथ तो मुझे लगता है कि इंडिया में भी इस प्रकार का इस गोल्डेन थौजेंटे को यदि बढ़ावा दिया जाए जमचेतना फैला जाए लोगों में कि पोशन युद्ध खाना चाहिए महिलाओं को तो हो सकता है अच्छा होता है बसरते कुपवसित कहिए न हाँ इसलिए मुझे लगता है कि यह प्रोग्राम सभी के लिए आवस्यक आजो मोका आपने दिया है अब किस प्रोग्राम से हैं टीवी से और आपको गुरकफुर नीज को मैं बहुत-बहुत धन्यवाज और रिपोर्टर को भी मैं बहुत-बहुत धन्यवाज देता हूँ जिन्होंने अपना अमुली से समय देके मेरा इंटर्विव लिया और मैं कहता हूँ गुरकफुर नीज से कि कम से कम प्लिज इसको बढ़ावादे हजार दीन क्यों आवस्यक है खास करके गरवदी धन्यवाद